नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Divya gharelu upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप जो यह पौधा देख रहे हैं यह है khareti यानी बरियार, इसे बला भी कहते हैं। मैं आज इसी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी को बताऊंगा। बस आप वीडियो को लास्ट तक ध्यानपूर्वक देखते रहिए और अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, khareti यानी बरियार का पौधा आपको कहीं भी खेत खलिहान, बाग बगीचे, नदी नालों के किनारे, बंजर भूमि आदि जगहों पर आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा। यह पौधा दो फीट से चार फीट तक लंबा होता है। इसकी पत्तियां गोलाकार आकार की छोटी शीशम के पत्तियों की तरह होती है। इसके फूल पीले कलर के होते हैं। इसके फूल पत्तियों से लेकर इसके बीज, जड़, तना सभी औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसके तने के दातुन करने से दांत एकदम चमकीले होते हैं। साथ ही दांतों में पैरिया, दांतों से खून निकलने जैसी समस्या बिल्कुल रूप से दूर होती है। इसके अलावा अगर इसके पत्तियों को लेकर अदरक मिलाकर इसका काढ़ा बनाकर सेवन करते हैं तो बुखार, मलेरिया, डेंगू से काफ़ी लाभ मिलता है। साथ ही इसके पत्तियों को सुखाकर इसे पाउडर बनाकर रोजाना एक एक चम्मच दूध के साथ सेवन करेंगे तो खूनी बवासीर में काफ़ी लाभ मिलता है। इसके अलावा अगर आपको बिच्छू डंक मार देता है या हाड़ा बिरनी काट देता है, मधुमक्खी काट लेती है, तो इसके पत्तियों का रस निकालकर काटे हुए स्थान पर लगाने से तुरंत आराम मिलता है। अगर कोई व्यक्ति मूत्र रोग से परेशान है तो इसके पत्तियों के रस में घी और शक्कर मिलाकर लेने से मूत्र संबंधी समस्या बिल्कुल रूप से दूर होती है। तो दोस्तों, ये थे khareti के कुछ महत्वपूर्ण फायदे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।